लाइफ पार्टनर के ऊपर एक नई डिस्कवरी हुई जिसके ऊपर आज चर्चा होगी। तो अगर आप एक लाइफ पार्टनर देख रहे हैं, जैसे कि लेट्स से कि कोई भी लाइफ पार्टनर है और आप उसको टेस्ट करना चाहते हैं, आप ये चाहते हैं कि मुझे पता चले कि ये आदमी मेरे को मेरा साथ देगा या नहीं देगा, तो एक टेक्निक है जो अभी रिसेंटली डिस्कवर हुई। टेक्निक क्या है? ये लॉ ऑफ पैटर्न और लॉ ऑफ डुअलिटी से कनेक्टेड है। तो देखिए, हुआ क्या कि सबसे पहले तो हमें ये समझना है कि there are two times two types of girls and two types of men. तो पहला प्रकार है औरतों का, ये छोड़ू औरतें होती हैं, लीवर। और दूसरा जो प्रकार है वो है सफरर। जो लीवर है यानी जो छोड़ देता है, ये एक ग्रुप होता है, ये एक पैटर्न है लोगों का। जैसे फॉर एग्जांपल, जब मैं कॉलेज में था तो इच्छा से मेरी बातें होना स्टार्ट हुई और इच्छा वाज अ लीवर बिकॉज इच्छा छोड़ सकती थी, मैं नहीं छोड़ पाता क्योंकि मैं सफरर था। तो दो प्रकार के लोग होते हैं। एक और मेरा रिलेशनशिप था जहाँ पे मैं लखनऊ में कोई लड़की थी, उसके साथ ऐसे ही था, मतलब कैजुअल था बहुत पहले, इतना सीरियस नहीं था उसके साथ। उसको भी मैं छोड़ नहीं पा रहा था, अल्टीमेटली उसने ही डिसीजन लिया छोड़ने का। तो कुछ लोग होते हैं छोड़ नहीं पाते हैं, छोड़ ही नहीं पाते वो, दे आर सफरर। एंड कुछ लोग होते हैं छोड़ देते हैं, दे आर लीवर। तो जो लीवर्स होते हैं, लीवर्स, इनको क्या करना है आपको कि आपको पहले देखना है कि आप क्या हो। क्या आपने अपने जिंदगी में, अपने जी, जीवन में, क्या आपने अपनी जिंदगी में, जीवन में कभी भी किसी भी औरत को छोड़ा है? अगर हाँ तो आप एक लीवर हैं। देखिए, अगर आपने किसी को चीटिंग किया तब छोड़ा है, तब आप लीवर नहीं है। अगर किसी की डेथ हो गई तो छोड़ा है तो लीवर नहीं। बीच वाला जो मिसअंडरस्टैंडिंग के इश्यूज होते हैं, जैसे कि आपस में बन नहीं रही है, आपस में चल नहीं रही है, या आपको कोई और पसंद आ गया, तो ये सब बीच वाले में इश्यूज आते हैं। जिसमें चीटिंग हुई है वो तो ऑब्वियसली कोई भी छोड़ेगा, मैं ऐसा मत सोचना कि कोई रहेगा। उसमें भी कई लोग होते हैं जो एक बार मौका और दे देते हैं। जैसे मैंने भी एक बार और मौका दे दिया, मेरी जो गर्लफ्रेंड थी, इच्छा नाम था उसका, तो उसने भी जब छोड़ा उसने, तो सेक्स कर लिया अपने बॉयफ्रेंड के साथ, उसके बॉयफ्रेंड ने मेरे को चैट्स भेजी कि मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली हूँ, तुमने प्रोटेक्शन यूज़ नहीं करी थी, ऐसा कुछ था। तो मैंने जब वो चैट पढ़ी तो मैंने कहा अरे यार ये क्या, तो मेरे गुस्सा आया, मैंने उसको तीन चार महीने बात नहीं करी। छठे महीने से फिर बात करना चालू कर दिया मैंने, क्योंकि मेरे पास कोई था ही नहीं। या अगर मुझे पता होता कि चार साल बाद ये होने वाला है कॉलेज में कि ये सब मेरे को छोड़ के चले जाएंगे, वापस मैं बैक टू स्क्वायर वन, यानी मैं अकेला था और अकेला ही रह जाऊंगा, अगर ये होने वाला, लेकिन तो एनीवे, तो that is called lever. तो she was a leaver, she could have controlled her emotions. वो अपने भावनाओं को नियंत्रण करना अच्छे से जानती हैं या जानते हैं, और ये छोड़ देते हैं किसी सुंदर स्त्री की वजह से या किसी सुंदर पुरुष की वजह से या किस, किसी सुंदर ज़्यादा पैसे वाला, कोई भी रीज़न होगा कि कास्ट नहीं मिल रही या पता नहीं व्हाटएवर, I don't know. मुझे तो ऐसा लगता है कि अगर कास्ट मिल भी रही होती तो भी शायद वो मेरी शादी नहीं करती। अच्छा हुआ उसने मेरी शादी नहीं करी, क्योंकि जिस आदमी को वो हत्ते चढ़ी है लड़की, भगवान ही मालिक होगा। तो लीवर्स जो होते हैं, फिर 2019 में जब मेरा ब्रेकअप हुआ तो उसने भी मेरे को छोड़ दिया किसी और लड़के के चक्कर में। तो लीवर्स होते हैं, ऐसे लीवर्स ग्रुप होता है लीवर्स। तो आपको एक कैरेक्टरिस्टिक देखनी ही देखनी है कि आपको सबसे पहले तो क्या समझना है, अगर आपको एक लड़की को सेलेक्ट करना है, अगर आपको किसी को भी सेलेक्ट करना है तो आपको सबसे पहले ये देखना है कि क्या ये लीवर है या फिर ये सफरर है। सफरर क्या होता है? सफरर वो होता है कि किसी ने कुछ गलत कर रही है आपके साथ, टॉर्चर कोई कर रहा है, उसके बाद भी आप उसके साथ रहे चले जा रहे हो, छोड़ नहीं पा रहे हो। ऐसा कई बार मैंने देखा है कि मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई, लड़का भाव नहीं दे रहा है या लड़की भाव नहीं दे रही, फिर भी कॉल किए पड़े हैं, फिर भी व्हाट्सएप किए पड़े हैं, उसको अपने अपनी तरफ से छोड़ नहीं पा, उसके पीछे पड़े, वो छोड़ने में इतना दिक्कत हो रही है, उनको छोड़ ही नहीं पा रहे। छोड़ देंगे लेकिन उनको बहुत टाइम लग जाता है छोड़ने में। Like this this that's why it's called sufferer, because he suffers a lot in the relationship. Obviously कई ऐसे भी लोग हैं जो चीटिंग भी हो जाती है उसके बाद भी नहीं छोड़ पा रहे। तो आपको पहले देखना कि आप क्या हो, क्या आप एक लीवर हो? अगर आप एक लीवर हो, यानी आप लीवर लीवर्स ग्रुप में आते हो, तो आपको वैसे भी आपका जो एजेंडा होगा रिलेशनशिप में मोस्ट प्रॉब्ली शायद अनसीरियस होगा, तो आप सीधा शादी करें, है ना, वो फिर बाद में देखेंगे क्या होगा। लेकिन जो सफरर्स हैं, जो सफरर ग्रुप में आते हैं, सफरर ग्रुप मतलब वो ग्रुप जो छोड़ नहीं पा रहा अपने बॉयफ्रेंड को या गर्लफ्रेंड को, पता है कि ये गलत आदमी है, फिर भी रहे चले जा रहे हैं उसके साथ, उसको हमेशा सफरर से शादी करनी चाहिए। जब मेरा 2019 में ब्रेकअप हुआ तो 2020 पूरा डेढ़ साल मैंने झेला, फिर डेढ़ साल बाद मेरी जो अभी करंट गर्लफ्रेंड है वो मेरे को मिली। उसके अंदर एक क्वालिटी थी, उसने अपनी जब हिस्ट्री बताई मुझे तो उसके अंदर क्वालिटी थी कि अगर वो किसी के प्यार में पड़ गई तो उसको छोड़ नहीं पाएगी अनलेस एंड अनटिल कोई उसके ऊपर चीट करे। तो मतलब जैसे कई ऐसी चीज़ें होती थी जैसे कि मैं टाइम से नहीं आ रहा हूँ, या मैं बहुत सारी ऐसे मतलब बहुत सारे ऐसे केसेस हुए जहाँ पे मैं एक अच्छा बॉयफ्रेंड नहीं हूँ। मतलब मैं ना थोड़ा सा बहुत डोमिनेंट हूँ रिलेशनशिप में, और मैं थोड़ा सा अपने हिसाब से काम करता हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि ये नहीं करना है तो मुझे ये नहीं करना है, तो थोड़ा सा है मेरे अंदर। मुझे लगता है कि उसके अलावा मेरे को पूरी पूरी ज़िंदगी में कोई लड़की झेल ही नहीं सकती, क्योंकि मेरी पर्सनैलिटी ऐसी हो गई है कि स्पेशली रिलेशनशिप में कि मैं एक टाइम पे इतना किया लोगों के लिए, इतना किया, इतना किया, इतना किया, और जो लोग कहते थे मैं करता था, हाँ ठीक है तुम अल्फा हो, तुम डोमिनेशन डोमिनेट कर रही हो रिलेशनशिप में, मैं चलूँगा, तुम पार्थ ये नहीं करना है, ठीक है नहीं करना, पार्थ ये लेके आओ, ये नहीं, पार्थ वहाँ मत देखो, नहीं देख रहे, जल्दी से बाइक बाइक से आओ, ठीक है आ रहा हूँ, ये करना है, यहाँ चलना, यहाँ चलना है, ठीक है चलो, बस ठीक, हाँ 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 जी हुजूरी। मुझे लगता था कि शुरू से ही मुझे ऐसी लड़की चाहिए थी कि मुझे जो मुझे डोमिनेट करे, मुझे मतलब you know baby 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 के साथ जैसा नहीं बिहेव करते हैं, बेबी सिटर। तो कई ऐसे लड़के होते हैं, मैक्सिमम लड़के ऐसे ही होते हैं जो डोमिनेट होना चाहते हैं, क्योंकि उनको बेबी मदर एंड बेबी वाला रिलेशनशिप चाहिए कि अरे मेरा बच्चा यहाँ आ जा, अरे मेरा बच्चा वहाँ चला जा। तो वो एक अपनी गर्लफ्रेंड में अपनी मदर को देख रहे होते हैं। थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे, ये बहुत सबकॉन्शियस लेवल की चीज़ बता रहा हूँ आपको। लड़के लोग मैक्सिमम क्या चाहते हैं कि वो अपने गर्लफ्रेंड में एज अ मदर भी कुछ चाहते हैं कि वो उनको बेबी बोले बुबू ओ बुबू बेबी बेबी बाबू मेला ये सब करे, और उसके बाद फिर आ जाओ मेरा बच्चा ऐसे ये सब करे। तो अब मेरे को ये सब पसंद नहीं है एक्चुअली देखा जाए तो। उसमें एक टाइम था जो मेरे को बहुत पसंद था ये सब। क्यों? क्योंकि मैंने तुमको माँ बना के देखी है, तुमने मेरे को धोखा दे दिया, तो उससे अच्छा तो मेरी माँ है। मेरी माँ ने फिर भी मेरे को इमोशनल सपोर्ट नहीं किया शुरू के टाइम में। अब तो मेरी माँ बहुत ज़्यादा इमोशनल सपोर्ट देती है, उस टाइम नहीं किया था क्योंकि मेरी मदर जो है वो हमेशा से बिजी रही हैं।
तो वो अपना उनके लिए like she is a very karma she like a beast when she is going to work like monster की तरह वो काम करती हैं। तो उनके लिए काम ही सब कुछ था एक टाइम तो सब कुछ उन्होंने त्याग दिया था काम काम के चक्कर में। फिर उन्होंने सोचा मैंने तब सब कुछ त्याग दिया, बच्चों के ऊपर अटेंशन नहीं आई। अब जब वो थोड़ा सा बुढ़ी हो रहे हैं मतलब वृद्ध हो रहे हैं तो अब थोड़ा सा बुढ़ापा आ रहा है तो उनको समझ में आता है कि नहीं, बच्चों के ऊपर तो। एनीवे बट that जो भी मैंने सफ़र किया मतलब शुरू के बीस, तीस, बाईस, पच्चीस साल में because of उनका भी एक बहुत बड़ा रीज़न था। Not that कि उन्होंने मेरे को कभी सपोर्ट नहीं दिया फाइनेंशियल सपोर्ट हमेशा हुए मेरे को। तो सारे सपोर्ट्स मेरे को मिलते थे, सिवाय वो इमोशनल सपोर्ट के, और मुझे कोई कंप्लेन भी नहीं है। ना ही मैंने कभी अपनी माँ से इस बारे में बात करी। और हो सकता है मेरी मृत्यु हो जाए कभी तो मेरी माँ ये बैठ के सुने पॉडकास्ट कभी। तो वही मैं उनसे कहना, मैंने हमेशा बोला कि आपने जो कुछ भी दिया है वो कमी है। मतलब वो ज़्यादा ही है सॉरी <laughs> वो वो ज़्यादा ही है, उसमें कोई कमी नहीं थी। क्योंकि जो भी आपने दिया है, मुझे नहीं लगता कोई माँ दे पाएगी। हर माँ बेबस होती है अपने पिता के ऊपर मतलब अपने पति के ऊपर पैसे के लिए, लेकिन मेरी माँ ने मेरे को फाइनेंशियल इतना सपोर्ट दिया जिसकी कोई हद नहीं है। जब भी मेरा बुरा वक्त आया, मेरी माँ मेरे साथ खड़ी रही है। आज भी खड़ी है। आज मेरा बुरा वक्त चल रहा है कुछ, कभी बाद में बात बताऊंगा। आज भी माँ, मेरी माँ मेरे साथ खड़ी हुई है, ठीक है, और मेरी गर्लफ्रेंड मेरे साथ खड़ी हुई है। तो I think मेरे लाइफ का एक सबसे बुरा टाइम था 2019 में जो ब्रेकअप हुआ था। उसके बाद अब मेरा जो भी टाइम चल रहा है पिछले छः सात महीने से, उसमें मेरे साथ ऐसा हो रखा है। तो ये दोनों लोग, दो दो औरतें हैं मेरी ज़िंदगी में जो खड़ी हुई हैं। एक चीज़ और भी मैंने नोट करी है, पैटर्न बड़ा खतरनाक दिख के आता है। जब मेरे को ज़रूरत थी लोगों की, तब मेरे पास कोई नहीं था, लेकिन जब मेरे को सेल्फ रियलाइजेशन प्राप्त हो गया, मुझे मोक्ष प्राप्त हो गया, जैसे जैसे वक्त बढ़ता जाता है गहर, गहराई होती जाती है रियलाइजेशन में और मोक्ष में। धीरे धीरे वैराग्य गहराता जाता है, वैराग वृद्ध होता है, वैराग की वृद्धि होती है। शुरू में आपको छोटा वैराग मिलेगा तो आपको लगेगा आप इतना डिटैच नहीं फील करोगे, लेकिन जैसे जैसे आप इसमें बातें करते जाओगे, इसमें हम पढ़ते जाओगे, इसी में घुसते जाओगे, आपका वन पॉइंटेड फोकस हो जाएगा spirtuality में, जो कि मेरा हमेशा से रहा है। तो क्या होगा कि धीरे धीरे वैराग्य इतना बड़ा हो जाएगा कि अट्ठारह साल का हो जाएगा वो। तो अट्ठारह साल का वैराग्य है मेरे साथ इस समय। फिर आएगा तीस साल की उम्र, जब वो आएगा तो हो सकता है कि, देखिए मैं आपको एक टिपिकल एग्जाम्पल देता हूँ। आज से दो साल पहले अट्ठाईस साल की उम्र थी मेरी, मेरे को बच्चे पैदा करने थे। आज दो साल बाद मेरे को बच्चे पैदा नहीं करने हैं। सोचो मैं सोलह साल की, पंद्रह साल की उम्र से अपने बच्चों के नाम सोच के बैठा हुआ हूं।
कितने टाइम से ये वासना मेरे अंदर बैठी हुई है कि बच्चे, लेकिन एक्चुअली मैंने फिर जब देखा लोगों के बच्चे पैदा हुए, मेरे घर में कई बच्चे पैदा हुए, प्लस मेरा भाई भी पैदा हुआ है मेरे सामने, उन्नीस साल का है अभी वो, मेरे सामने ही पैदा हुआ, उसको भी मैंने खिलाया और उसको भी, उसके साथ भी खेला वेला और उसके बाद बड़ा किया उसको। तो ये सब चीज़ें भी देखी मैंने। तो अब मेरा जो मन है ना, वो बच्चे से उठ चुका है। मेरे कोई फर्क नहीं पड़ता कोई बच्चा मिले या ना मिले, ठीक है। मेरी जो गर्लफ्रेंड है वो शायद परेशान होती रहती है कि हमारे बच्चे होंगे कि नहीं होंगे, पता नहीं क्या होने वाला है ये वो। मैंने कहा ऐसा कि तुम कितना परेशान क्यों हो रही हो, ऐसा कोई परेशानी की कोई बात नहीं है। तो मैं कभी मुझे कोई, मैं एम रियली चिल्ड। मैं एक्चुअली मेरी जो विजन है ना बड़ी हो गई है। जब मेरे से कोई बात करता बच्चे पैदा करने, तो मैं सोचता हूँ यार 140 करोड़ लोग हो चुके हैं, कितने बच्चे चाहिए तुमको अपनी वासनाएं निकालने के लिए। और देखिए बच्चा आप दूसरे का देख के भी उसमें खिला सकते हो ना। देखिए अगर आप दूसरे का बच्चा खिला, मैं आपको सच बताता हूँ, आप दूसरे का बच्चा खिलाते हो ना और खिला के घर आ जाते हो, आप मुक्त हो। क्यों? आपने अपना काम भी पूरा कर लिया, खिला लिया ना, उसको पॉटी साफ करनी, ना उसकी स्कूल की टेंशन है, ना रात में, ना रात में वो जग रहा है उसमें आपको जगना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें मुझे पता है कई लोग कहेंगे नहीं नहीं आपको नहीं पता है बच्चा पैदा करना बड़ा बड़ा सुखदाई होता है ये वो। हाँ तो ठीक है, अपनी वासनाएं आप पूरी करो, मेरे ऊपर मत डालो। मेरी अपनी लाइफ को देख के विजन मेरी बड़ी है तो आपको नहीं समझ में आएगा, आपको समझ ही नहीं सकते कि मैं किस लेवल पे बात कर रहा हूँ। जब आपको ये समझ में आ जाता है कि पूरी सृष्टि का निर्माणक मैं हूँ, सृष्टि का जो निर्माण निर्माण कारक है वो मैं हूँ, तो आपकी विजन इतनी बड़ी हो जाती है कि जो छोटे बड़े बड़े डिजायर है वो छोटे लगने लगते हैं। अभी आप छोटे हो, डिजायर बड़े हैं बिल्डिंग के समान। तो एक्चुअली क्या होता है कि डिजायर को छोड़ने के लिए एक बड़ी विजन का होना जरूरी है, वो आपको समझ नहीं आएगा विजन। तो ये था। तो तो जैसे जैसे वैराग गहराता जाता है आप बड़े होते जाते हो। तो अब देखिए, तो मैंने जब सफरिंग, जब मैं मैं सफ़रर था, ठीक है, जब मेरी गर्लफ्रेंड मिली तो मैंने उसके अंदर पॉइंट नोट किया। मैंने कहा कि नहीं, she is also a sufferer, क्योंकि वो भी नहीं छोड़ पाती थी अपने उसके पुराने बॉयफ्रेंड में, वो छोड़ नहीं पा रही थी। उसका बॉयफ्रेंड उसको छोड़ना चाहता था पर वो छोड़ नहीं पा रही थी उसको। जैसे कि वो कह रहा है मुझे तुझसे शादी नहीं करनी, मुझे तुझसे बात नहीं करनी, तो फिर वो उसका कॉल आता था उसके बॉयफ्रेंड का, तो उठा के बात करने लगती थी। तो इस तरीके के कुछ करेक्टरिस्टिक्स थी जो मैंने नोट किया। आज हमारा रिलेशनशिप बहुत अच्छा है, मतलब टच वुड। मैं फ्यूचर का कुछ नहीं कर सकता क्योंकि कुछ भी कभी भी हो सकता है। ये मत सोचो हर चीज़ चलने ही वाली है, सर्टन होती है, uncertain, law of uncertainty applied हर जगह। तो लेकिन आज हमारा रिलेशन काफ़ी स्टेबल। तो एक रीज़न ये भी है कि she was a sufferer, I was a sufferer. लेकिन तुम लोग के साथ प्रॉब्लम पता है क्या है? तुम लोग ऐसे ग्रुप के साथ शादी करना चाहते हो या प्यार करना चाहते हो जो लीवर हो, जिस लड़की के कंट्रोल में है कि वो अपनी भावनाओं को कंट्रोल करके आपको लात मार सकती है अगले ही दिन, वो लड़की लीवर्स में आती है। कई मेरे पास कंप्लेन आती है, सर हमारा पांच साल का रिलेशनशिप था, एक दिन में उसने खत्म कर दिया, तो उसके अंदर इतनी हिम्मत कहां से आई? क्या वो अटैच नहीं थी? सब था, सब था। लेकिन जब लड़की अपना माइंड सेट कर लेती है तो वो आज की सेट नहीं की होती है, वो सेट की होती है छह महीने पहले से ही, दो महीने तीन महीने पहले से ही। वो धीरे धीरे अपना माइंडसेट बनाती है, पूरा माइंडसेट जब बन जाता है उसका तब छोड़ती है आपको। ऐसा थोड़ी कि आज माइंडसेट बनाया, आज माइंड, आज सोचा और आज ही छोड़ दिया। वो माइंडसेट बना रही, तीन चार महीने से माइंडसेट चल रहा है, तीन चार महीने से माइंडसेट जो है वो चल रहा है। समझने की कोशिश करिएगा। तो वो उसके बाद छोड़ा है, ठीक है। प्लस दूसरी चीज एक और भी है, लड़कियों के हाथ में जो भावनाएं होती हैं वो उनके पैरों की गुलाम होती हैं, पैरों के तलवे के नीचे होती है उनकी भावनाएं। इतना भयंकर कंट्रोल हो जा, हो सक, होता है। लड़कों का भावना, भावनात्मक कंट्रोल नहीं होता, लड़कों का मसल कंट्रोल होता है। लड़कियों को मसल कंट्रोल नहीं दिया भगवान ने, लेकिन उनके इमोशनल कंट्रोल उनका अच्छा है। स्पेशली रिलेशनशिप में, स्पेशली पार्टनर चूज करने में वो बहुत कॉन्शियस होती हैं, और लीवर्स के ग्रुप में ज़्यादातर लड़कियां आती हैं। तो इसीलिए आपके साथ ऐसा होता है कि लड़की छोड़ गई, तो आप ऐसे लड़के को क्यों छोड़ जा रहे हो जो लीवर में आती है? आपको सफरर में जाना है, क्योंकि सफरर चाहते हुए भी आपको छोड़ नहीं पाएगी। तो वो फ्लेक्सिबल होती है। सफरर्स जो होते हैं वो फ्लेक्सिबल होते हैं, सफरर्स जो होते हैं वो रिलेशनशिप को छोड़ नहीं पाते। तो आपको ऐसे लड़की को पटाना है जो सफरर है। आपको ऐसे ग्रुप में पहले आपको देखना है ये सफरर है लीवर है, कैसे उससे क्वेश्चन पूछो कि पुराने रिलेशन में क्या हुआ। पुराने रिलेशन बताएगी कि उसने मेरी फोटो लीक कर दी थी फेसबुक पे, उसने हमारी किस की फोटो अपने दोस्त को दिखा दी, उसने ये किया, उसने वो किया। गलती वो डालेगी उसी पे, ये मत सोचो कि वो कहेगी मैंने छोड़ दिया, झूठ बोलेगी वो। तो मैंने उसको छोड़ दिया क्योंकि उसने ऐसा किया, उसने फोटो लीक कर दी थी। जब मेरी एक्स गर्लफ्रेंड जो मेरी थी 2019 में, <laughs> मैंने उसे जब पूछा कि उसका एक्स जो है वो कैसे छुड़ा, तो उसने पता मेरे को क्या जवाब दिया था। उसने हमारे आ, हम मैं एक लड़के से बात करती थी, हमारा ऑफिस का मेरा फ्रेंड था, उसको उस पर शक हो गया, उसने गुस्से में उसकी फ़ोटो उठा के उसको दिखा दी, हमारी फ़ोटो उठा के दिखा दी किस करते हुए। तो किस वाली फ़ोटो दिखा दी जिससे वो अलग हो जाए। ये कहानी मेरे को पता है, ये कहानी मेरे को पता है। अभी जब मैं उसके एक्स से बात करूंगा, या मुझे करना नहीं है, मतलब मैं, मैंने सोचा था कई बार करने के लिए, लेकिन मैं कर नहीं पाया, मुझे लगता था करना चाहिए।
क्योंकि आपको हेल्प करता है ये निकलने में। तो आपका अगर ब्रेकअप हुआ है तो आप एक्स को टटोलें, एक्स से बात करें, धीरे से प्राइवेट से बात करें, आपसे बोलें कि, आप बोले कि मेरी गर्लफ्रेंड है यार, मेरे आपकी भी गर्लफ्रेंड रही है और हम दोनों की कॉमन गर्लफ्रेंड है, मैं एक बार ज़रा आपके साथ फ़ोन पे आना चाहता हूँ, मेरा उसके साथ ब्रेकअप हो गया है। प्यार से बात करो उससे, एक्स से, फेसबुक में मैसेज डालो उसको कि यार मेरा ब्रेकअप हो गया अभी रिसेंटली, तो मुझे ना उसकी हिस्ट्री के बारे में पता करना है, उसने क्या क्या किया आपके साथ, क्या वो हमारे बीच में, तो थोड़ा सा आप दो मिनट के लिए कॉल पे आ सकते हैं। ठीक है, आप उसे एक्स से बात करो तो आपको पैटर्न्स दिखेंगे, आपको समझ में आएगा कि ये एक्चुअली है क्या लड़की। और अगर उससे पहले भी कोई एक्स है उसको भी लाइन पे लो, या उससे लाइन पे तीनों को मत लो, आप अलग से बात करो उससे। आपको समझना चाहिए कि इस लड़की का बैकग्राउंड क्या रहा है, ठीक है, तो आपको समझ में आएगा। फिर वो जो लड़का था वो आपको बताएगा, फिर वो जो कहानी होगी लड़का जो बताएगा और जो लड़की कहानी बताएगी उनमें जमीन आसमान का अंतर होगा। जब लड़की कहानी बताएगी तो वो लड़की को, जो लड़की ने कहानी बताई है वो कहानी आप उसको बताइए, उसके एक्स को, तो कहे कि भाई ये आधी अधूरी, वो सीधा बोलेगा ये आधी अधूरी कहानी है भाई, ये कहानी है ही नहीं भाई, ये अपने ऊपर ले, ऐसा कुछ हुआ ही नहीं था, ठीक है। तो अपना कुछ एजेंडा डालेगा, अपना अपना भी, फिर आप दोनों को जज करके फिर सुनो ना। लोग आते हैं, मैंने मेरी एक्स ने मेरे एक्स के बारे में भी बताया, सॉरी मेरी एक्स ने उसके एक्स के बारे में कुछ बताया था, मैंने कहा वो कंप्लीट ट्रूथ है ही नहीं। आप उसके एक्स से बात करिए, आपको रियलिटी दिख जाएगी। आप देखोगे साफ साफ कॉमन पैटर्न दिखेगा, she is a leaver. जैसे मेरी जो एक्स थी वो she was a leaver, she उसको जैसे ही कोई अच्छा लड़का मिल जाएगा वो सबको छोड़ देती है, ठीक है। क्योंकि देखिए एक बार एक बात ध्यान रखिए, जो लीवर होता है ना उसके अंदर एम्पैथी नाम की चीज नहीं होती। एम्पैथी क्या होता है? What is empathy? जब कोई दर्द में है और आप उसका दर्द फील कर पा रहे हो और आपकी आपको दर्द हो रहा है, वो एम्पैथी होती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, जब मेरी एक्स ने मेरे को छोड़ा था, बहुत पहले की बात है, 2019 की बात है, तो चक्कर क्या हुआ समझने की कोशिश करिएगा। चक्कर क्या हुआ जब मेरी एक्स ने छोड़ा, आप विश्वास नहीं करेंगे कि उसने, एक सेकंड मैं भूल रहा हूँ क्या, एक्चुअली मैं एक कॉल आ गया बीच में तो <laughs> मेरा जो फ्लो था वो ख़राब हो गया। आ, तो एनीवे सो तो जो जो एक्स है उससे बात करिए, आपको पूरी कहानी समझ में आएगी। ठीक है? हाँ तो जैसे जब मेरी एक्स ने मेरे को छोड़ा था तो आ, उसके अगले ही दिन वो उससे रात भर बात करते, उसको एक्सेप्ट मतलब दस से पंद्रह दिन तक वो मेरे से सही से बात नहीं कर रही थी। मुझे लगा था उसके घर में प्रॉब्लम है, लेकिन घर में प्रॉब्लम नहीं थी। प्रॉब्लम जो थी ना वो वो किसी ऑफिस के लड़के को पसंद कर लिया था उसने, और दोनों आपस में मिलते बात तो वो उसको इन आपस में इन दिनों का अटैचमेंट हो गया होगा। तो वो सोचने में उसने लगा दिया पंद्रह दिन कि मैं कैसे इसको छोड़ूँ, पार्थ को कैसे छोड़ूँ। फाइनली जब मैं लैंड हुआ उसके शहर में और फाइनली जब जाके उसके ऑफिस के सामने लड़के को विटनेस किया मैंने, कभी मैं बताऊंगा कहानी क्या थी पूरी। फिर उसने मेरे को वहाँ पे बताया कि भैया मैं तुम्हारे से रिलेशन में रिलेशन में नहीं रह सकती हूँ, I am really sorry. तो <clears throat> ठीक है, वो सब सही था। मैं वापस दिल्ली आया, मैं अपने दोस्त को पकड़ के रोने लगा। और उसके बाद क्या हुआ कि <clears throat> उसी दिन रात की बात है, उसका दो बजे तक वेटिंग आ रहा था। उसके एक हफ्ते में ये लोग कहीं घूमने गए थे एंड वन हंड्रेड टेन परसेंट एक हफ्ते, दो हफ्ते, डेढ़ हफ्ते में किस भी हुआ होगा और दो तीन हफ्ते बाद सेक्स भी हुआ होगा। ठीक है, तो और मैं तो अब एम्पथी का कैसे रोल आया इसमें कि जैसे आप किसी को छोड़ रहे हो, लेट से कि आपने आपकी लेट से आपकी माँ है, है ना, हम थोड़ा सा इसको ऐसे लेते हैं, आपके पिताजी की डेथ हुई और पिताजी की डेथ के एक हफ्ते बाद आपकी माँ किसी और के साथ बातें करने लगे, किसी और के साथ you know संबंध बनाने लगे, अगर लेट से, आपको कैसा लगेगा? सच बताना। आप कहोगे यार ये क्या मतलब, अभी तो पापा की डेथ हुई अभी, हाँ, तो वही चीज, इसको एम्पथी बोलते हैं। एम्पथी वो चीज है कि भाई आप कैसे किसी को किस कर पा रहे हो, आप कैसे किसी को सेक्स कर पा रहे हो, किसी के साथ घूम पा रहे हो, आपको ये समझ नहीं आ रहा है क्या कि अभी थोड़ा रुक जाओ, छह महीने बात करना, <laughs> ऐसा कुछ कर लेते। लेकिन मैं यहां पे रो रहा हूं, मेरी दिवाली नहीं मन रही, मैंने दिवाली में एक कैंडल नहीं जलाई, एक दिया नहीं जलाया, मेरे सारे रूममेट चले गए अपने अपने घर और मैं यहां रो रहा हूं और वो लड़की वहां पे किसी और के साथ बिस्तर गर्म कर रही है। उसी क्षण में वो लड़की बिस्तर गर्म कर रही है, उसी क्षण में मैं रो रहा हूं। तो मैं ये सोचता था कि यार इसको समझ, कभी तो इमेजिन आता होगा पार्थ क्या कर रहा होगा अभी, लेकिन नहीं। तो इसको एम्पैथी बोलते हैं। तो ये चीज भी चेक करना बहुत जरूरी है कि एम्पैथी है कि नहीं। एम्पैथी कैसे चेक होती है? अब वो आपको अपना निकालना पड़ेगा, तो पता चल जाएगा। अगर वो सफरर है तो पता चल जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल एम्पैथी चेक करने का एक बहुत ही अच्छा तरीका है।
तो बीच में क्या हुआ कि एक बार मेरा दोस्त था, ठीक है, मैंने उसकी हेल्प करी, तो उसने उसको रजिस्टर कर लिया कि भाई इसने मेरी हेल्प करी है, और उसने उसको वापस रेसिप्रोकेट करने के लिए मेरे लिए भी कुछ किया, ठीक है। तो इसको एम्पैथी बोलते हैं। जैसे किसी ने आपके लिए कुछ भी किया तो क्या वो रजिस्टर कर रहा है सामने वाला, क्या वो रजिस्टर कर रहा है? जैसे फॉर एग्जांपल जो मेरी अभी करंट गर्लफ्रेंड है, हमारा जब रिलेशनशिप स्टार्ट हो रहा था तो उसकी शादी वादी की बात चल रही थी, तो इसने, हम लोग अक्षरधाम में बैठे हुए थे और सीसी सीसीडी है अक्षरधाम मेट्रो स्टेशन पे, हम वहाँ बैठे हुए थे। तो वहाँ पे उसने मेरे को बताया मैं तो भाई इसी से शादी करने वाली हूँ, ये लड़का जो है। तो मैंने कहा अच्छा, तो मेरा मुंह बन गया बहुत गंदा तरीके से। मैंने कहा चलो एक बार फिर से धोखा हो, मतलब धोखा नहीं हुआ, फिर से वही चीज़ उसी से गुजरना पड़ेगा। तो मैंने कहा ठीक है, नहीं यार अभी मैंने इस माया के साथ इतना कुछ रिलेशन में गया हूँ, मैं झेल लूँगा इसको भी, क्योंकि हमारा जो रिलेशन था वो ऑलमोस्ट, हमारी बात हो रही थी छः सात आठ महीने, नौ महीने बात हो चुकी थी हमारी। नौ महीने बाद मैंने उसको, मतलब दस महीने बाद मैंने उसको प्रपोज किया था, जो मेरी अभी करंट करंट गर्लफ्रेंड। तो हम अक्षरधाम पे बैठे हुए थे, तो उसने बोला कि नहीं नहीं मुझे इसी शादी करनी है। तो वो देख रही थी कि मेरा मुंह बन रहा है और ये सब, तो तो मैंने कहा चलो ठीक है मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ। नहीं नहीं मैं चली जाऊंगी, कोई दिक्कत नहीं। नहीं अरे मैं छोड़ देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। तो वो बाइक पे बैठ के यही सोच रही थी कि मैंने इसको जस्ट अभी बोला है कि मैं किसी और से शादी करने वाली हूँ और ये लड़का मेरे को घर छोड़ने जा रहा है। मैंने कहा मैं घर छोड़ देता हूँ, फिर मैं अपने घर आ जाऊंगा, क्योंकि मैं क्योंकि जहां पे उसका घर था फिर वहां से मेरा घर उल्टा था, ठीक है। तो वो चीज उसको याद रही, आज भी वो बोलती है। इसको एम्पैथी बोलते हैं। ये रजिस्टर करने का तरीका होता है। छोटी छोटी बातें आप रजिस्टर करते हो कि आदमी क्या कर रहा है। कई लोगों के साथ करते रहो करते रहो करते रहो, आपने कितने लोगों के साथ कुछ रजिस्टर आप रजिस्टर करते रहोगे वो नहीं करेगा। तो कई लोगों के साथ करते रहो करते रहो करते रहो, उनको कोई समझ ही नहीं आता। अभी रिसेंटली आ, मेरा एक क्या बोलते हैं, कई ऐसे लोग हुए जहां पे उनके ब्रेकअप में मैंने हेल्प करी, रात में दारू पी के पड़े हुए थे तो हॉस्पिटल लेके गया, ठीक है, सब कुछ किया। लेकिन आज जब मेरे को किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ी तो उनको कुछ ब्लैंक, ठीक है। तो उस वक्त तो उन्होंने रजिस्टर किया, लेकिन उसके बाद में रजिस्टर नहीं किया। तो कुछ चीज़ें ऐसी चीज़ें होती हैं, आपको देखना पड़ता है कहाँ क्या रजिस्ट्रेशन हो रहा है। अगर रजिस्ट्रेशन हो रहा है तो एम्पैथी है। तो always go with the sufferer if you are a sufferer. If you are a leaver तो आप सफरर बने। मेरे हिसाब से लीवर्स जो है ना, वो तब होना चाहिए जब आप चीट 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 किया गया हो, तब आप लीव कर सकते हो। ऑब्वियसली मिसअंडरस्टैंडिंग में भी आपका डिसीजन है, लेकिन अगर आप जैसे मिसअंडरस्टैंडिंग में निकल पा रहे हो तो आप एक सफरर सफरर नहीं लीवर हो।
Because you have maybe you have the that guts. तो मोस्टली ये देखा गया है कि जो आदमी जिसके ऊपर धोखा दिया जाता है और जिसके ऊपर धोखा किया जाता है, जो धोखा देता है और जो धोखा करता है, सॉरी दोनों एक ही चीज, जो धोखा देता है और जिसके साथ धोखा हुआ है, ये दो अलग अलग ग्रुप्स होते हैं। जो धोखा करता है उसके साथ कभी धोखा नहीं हुआ होता है, जिसके साथ धोखा होता है उसके साथ सिर्फ धोखा ही हुआ होता है। जैसे मैं मैंने कभी किसी को, मेरी हिम्मत नहीं पड़ती मैं धोखा दे सकूं, ठीक है, लेकिन कभी कभी क्या होता है कि और मेरे साथ हमेशा धोखा हुआ है, क्योंकि जो आदमी जिस फीलिंग में जा चुका है वो आदमी नहीं करना चाहता उसके साथ, क्योंकि कीचड़ और पत्थर में फर्क ही क्या रहेगा फिर, ठीक है, तो इसलिए आदमी नहीं करता। तो एक ये है, तो सफरर को आइडेंटिफाई करें, सफरर की क्वालिटी पहचानें, और उसके बाद अगर आप एक सफरर हो, अगर आप खुद एक लीवर हो तो आप सफरर के साथ मत जाएं, क्योंकि फिर वहां पे क्लैश हो जाएगा। अगर आप एक लीवर हो तो मे भी आपके साथ लीवर हो सकता है, आप लीवर के साथ ही जाएं कि मैंने उसको छोड़ दिया तो आप, वो आपकी राइट पार्टनर है। मैं उसको छोड़ नहीं पा रही थी, काफी लंबे समय तक ये चलता रहा, तो वो एक सफरर है। तो हो सकता है आप सफरर हो तो आप सफरर के साथ जाइए, क्योंकि दोनों एक स्टैंड पे हैं, दोनों कभी एक दूसरे को सफरिंग नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि उनके साथ सफरिंग हुई है। और प्लस कुछ ऐसे लोग होते हैं जो नहीं छोड़ पाते, उनकी मजबूरी होती है, उनका इमोशनल बॉन्ड इतना स्ट्रांग होता है, वो छोड़ ही नहीं पाते, जो सेकंड नंबर की मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से होता है। एनीवे।